नमस्कार, NewsClick में आपका एक बार फिर से स्वागत है। आप देख रहे हैं हमारा बहुत ही खास कार्यक्रम itihas ke panne मेरी नज़र से। इन दिनों हिंदुस्तान की आज़ादी के 75वीं साल का पर्व मनाया जा रहा है, तो उसी कॉन्टेक्स्ट में हम एक स्पेशल अपने कार्यक्रम में एक श्रृंखला भी कई एपिसोड्स का करते आ रहे हैं, जिसपे अलग-अलग विषयों पे हिंदुस्तान की आज़ादी और राष्ट्रीय आंदोलन से जुड़े हुए चीज़ों पे तो उस पे चर्चा कर रहे हैं। सब्जेक्ट एक्सपर्ट्स को इनवाइट करके हम लोग उनसे बातचीत करते हैं। हम लोग सब जानते हैं कि 1946 के शुरुआत तक ये लगभग तय हो चुका था कि शायद हिंदुस्तान का बंटवारा बचाया नहीं जा सकता है, लेकिन धीरे-धीरे प्रोसेस चल रही थी। कैबिनेट मिशन आया हिंदुस्तान में, उसके बाद सांप्रदायिकता के तनाव बढ़ते गए 46 में, उसके बाद कलकत्ता में डायरेक्ट एक्शन हुआ, नोआखाली में दंगे हुए, हिंदुस्तान के अलग-अलग जगह उत्तर भारत में भी फैल गए। तो इस पूरे प्रोसेस में और पास आते गए हम। फाइनली जाके जून में, जून के पहले सप्ताह में lord mountbatten, जो हिंदुस्तान के आखिरी वाइसरॉय थे, उन्होंने एक प्लान का अनाउंस किया कि जिसको बोलते हैं माउंटबैटन प्लान, जिसको हिंदुस्तान के राष्ट्रीय आंदोलन और मुस्लिम लीग के नेताओं ने एक्सेप्ट किया, जिसमें विभाजन तय हुआ। अब ये तो तय हुआ कि विभाजन होगा, लेकिन कौन सा हिस्सा पाकिस्तान में होगा, कौन सा हिस्सा हिंदुस्तान या फिर India या भारत कहलाया जाएगा, कैसे होगा? क्या ये प्रोसेस किसी कसाई के you know knife से हुआ था या फिर किसी सर्जन ने बहुत ही प्यार से काटा था? तो उस प्रोसेस के बारे में हम बात करेंगे, क्योंकि एक बाउंड्री कमीशन बनाई गई थी जिसको radcliffe कमीशन भी कहा जाता है। तो उसके बारे में चर्चा करने के लिए हमारे साथ स्टूडियो में मौजूद हैं पल्लवी चक्रवर्ती, जो अंबेडकर यूनिवर्सिटी दिल्ली में वहाँ पे अध्यापक हैं और फिलहाल तीन मूर्ति में नेहरू मेमोरियल फेलो भी हैं। इनकी बहुत इम्पॉर्टेंट किताब आई है, Boundaries and Belongings, Rehabilitation of Refugees in India. तो पल्लवी जी, हमारे कार्यक्रम में आने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। थोड़ा बहुत मैंने ऑलरेडी अपने इंट्रोडक्शन में कहा कि हिंदुस्तान का बंटवारा, कि कैसे चाकू चलाई गई, तो क्या ये चाकू जो है, इसकी प्रोसेस जो है, इसके बारे में एक इतिहासकार के तौर पर आप शुरुआती तौर पर हमको क्या बता सकते हैं कि ये किस तरह से आप इसको देखते हैं? आप तो इस सब्जेक्ट के विशेषज्ञ हैं।
सबसे पहले तो बहुत बहुत धन्यवाद मुझे इस पे मंच पर बुलाने का। और जैसे आपने एक बहुत इम्पोर्टेंट शब्द यूज़ किया कि क्या वो कसाई का था या फिर सर्जन नाइफ, इस पर जया चैटर्जी ने भी लिख रखा है कि दिखा जो इतिहासकार है और उनका बहुत इम्पोर्टेंट काम है बंगाल के मतलब सभी एस्पेक्ट पे, पार्टीशन को लेकर, फ्रॉम हाई पॉलिटिक्स से लेकर सब एस्पेक्ट पर।
जी। जॉय चैटर्जी भी एक इतिहासकार हैं हाँ। जी। जी।
तो उन्होंने सर्जन्स नाइफ लेकर एक बहुत अच्छा और इनफैक्ट बाउंड्री कमीशन लेकर आर्टिकल लिखा है और मैं उसका ही आपसे जब आपने जिक्र किया है वहीं से शुरू करना चाहेंगे कि दिखाया जा रहा था कि इट वॉज़ कि ये सर्जन नाइफ की तरह बहुत क्लीनली you know wound को हील करने वाला एक ऐसा कमीशन तैयार किया जाएगा, पर ये ऐसा नहीं था और बहुत ही मेसी, बहुत ही केओटिक और जिसे कह सकते हैं कि जल्दबाजी में लिया गया ये एक डिसीशन था।
हम्म। जी।
और उसी के उसी के उसका एक एक तरह से आप कह सकते हो एक मुखौटा पहनाया गया था कि सब कुछ जो है ऑर्डर में है, कंट्रोल में है, कि हमने थर्ड जून में प्लान बनाया है, partitition होगा।
हम्म।
ये भी भारतीयों पर छोड़ दिया गया कि ये तो आपका डिसीशन है, तो डिसीशन टू partitition इंडियंस का है, फिर आपके ही डिसीशन से हमने बाउंड्री कमीशन एक बना रहे हैं, जैसे कि आपने जी
british पार्लियामेंट में indian independence एक्ट भी पास होता है ठीक उसके बाद ही।
जी राइट, एब्सोल्युटली।
जी।
सो ये दिखाया जा रहा है कि सब कुछ एक स्टेज वाइज हो रहा है।
हम्म।
पहले डिसीजन टू partitition, फिर उसको कैसे किया जाएगा उसके बारे में बाउंड्री कमीशन बनाया गया। एंड सब इसमें सिर्फ जया चैटर्जी नहीं, लूसी चेस्टर का भी एक रिसेंट किताब है जो कि देखता है बाउंड्री पंजाब का, जैसे जया चैटर्जी का काम बंगाल
हम्म। हम्म। बंगाल पे था तो लूसी चेस्टर का काम जो है पंजाब के ऊपर है।
पंजाब पर। और उन्होंने जो उनका बहुत नॉवेल एस्पेक्ट ये है कि उन्होंने कंपेयर किया ये boundary commission with Palestine and Israel का बाउंड्री कमीशन।
hmm.
तो उन्होंने दिखाया कि ये एक तरह से british एग्जिट स्ट्रैटेजी जो हम कहते हैं वैसे ही चलता आ रहा है कि वो दिखाना चाहते हैं कि सब कुछ ऑर्डर नियंत्रण में है, पर एक्चुअली में कुछ भी वैसा नहीं है। दे उन्होंने तो ये जो बाउंड्री कमीशन एस्टैब्लिश किया, दिखाया सिरिल रैडक्लिफ वो उसके चेयरमैन है और टू बाउंड्री कमीशंस दो थे।
हम्म। वो शायद वकील थे।
यस, वो एक वकील थे। तो वो दिखा रहे हैं कि वो काफ़ी, एक तो वो कभी भारत आए नहीं हैं, तो एक ऑब्जेक्टिव जो पर्सपेक्टिव होगा कि उन्होंने कभी अनबायस्ड जो पर्सपेक्टिव है वो इंग्लैंड दिखाना चाहता है कि हमने यहाँ पर एक न्यूट्रल चेयरमैन को अपॉइंट किया है।
हम्म।
और जो तो बाउंड्री कमीशन दो है, पंजाब का और बंगाल का, और दोनों के चेयरमैन दोनों के चेयरमैन वो है, और बाकी जो है दो दो मेंबर्स, दो हिंदू दो मुस्लिम, जो डिसाइड करेंगे कांग्रेस हिंदू कैंडिडेट्स और जो मेंबर्स है मुस्लिम मेंबर्स उनको मुस्लिम लीग करेंगे।
हम्म। दोनों के चेयरमैन वही हैं। हाँ।
तो आ, मतलब वो दिखाना चाह रहे थे कि ये सब कुछ जो है हम एक बहुत ही न्यूट्रल वे से रखना चाहते हैं और ज़्यादा से ज़्यादा जो इसका प्रभाव या जो इसका ब्लेम होगा अगर हुआ वो इंडियंस पर ही पड़े, मतलब जो दोनों पर पड़े, क्योंकि हमने तो बहुत ही you know plan वे से बाउंड्री कमीशन एस्टेब्लिश किया है।
हम्म। इंडियंस और पाकिस्तानी मतलब हाँ।
अब ये कैसे how it मटीरियलाइजेस वो आप पर ही निर्भर था। तो फर्स्ट जो पॉइंट है वो ये इम्पोर्टेंट है जानने का कि एक एक तरह से एक मुखौटा ही था कि ऑर्डर दिखाने का, पर एक्चुअली में वैसा नहीं था, क्योंकि जैसा चेस, लूसी चेस्टर का काम है और जोया चैटर्जी का काम है, दोनों ने दिखाया कि ये नहीं है कि रैडक्लिफ कम्प्लीटली इग्नोरेंट थे और उनको कुछ भी नहीं पता है, बल्कि माउंटबैटन के साथ बहुत सारे टर्म्स ऑफ रेफरेंसेस है जो माउंटबैटन बिल्कुल, तो जो माउंटबैटन दिखाना चाहते हैं कि नहीं है, हम मैं इसमें इन्वॉल्व नहीं था, ऐसा नहीं है।
हम्म। साथ मिलके तय किए थे। जी।
उनका भी काफ़ी सटल वे से और जो ना दिख सके उनका इन्फ्लुएंस भी था, जो कि फाइनल बॉर्डर्स में दिखता है।
एक एक बहुत इम्पोर्टेंट सवाल मेरे दिमाग में आता है।
जी।
सिरिल रैडक्लिफ हिंदुस्तान के बारे में कभी नहीं जानते थे। वो हिंदुस्तान में उसके पहले उन्होंने कभी कदम नहीं रखा था। उन्होंने जो किया, उनके चेयरमैनशिप में ये दो कमीशंस बने। इससे ये बाकी कांग्रेस और मुस्लिम लीग के मेंबर्स होने के बावजूद उनकी ओवरऑल मॉरल और एडमिनिस्ट्रेटिव रिस्पॉन्सिबिलिटी थी।
जी।
कमीशन के अवार्ड को लेके बहुत ट्रॉमा हुआ दोनों तरफ, बॉर्डर्स के दोनों तरफ।
हम्म। जी।
क्या इस ट्रॉमा को थोड़ा कम किया जा सकता था? प्रोसेस ऑफ डिवीजन क्या और साइंटिफिक हो सकती थी अगर कोई ऐसे व्यक्ति को कमीशन का हेड बनाया जाता जो अनडिवाइडेड british India के जानकार हों, जो इस ज़मीन पे आए हों, जो इसके नुआंसेस और सिर्फ एडमिनिस्ट्रेटिव प्रोविंसेस के तौर पे जियोग्राफिकल जो लैंडमास था उसको ना देखकर बल्कि एक पीपल एंड कल्चर के टर्म्स में उस ज़मीन को देखते।
बिल्कुल, ये भी आपका बहुत इम्पोर्टेंट प्रश्न है, क्योंकि सेम चीज़ जो है पंजाब के गवर्नर उन्होंने भी as an I S office administrator थे इवान जेनकिंस, उन्होंने भी यही पॉइंट रेज भी किया था कि यस यस कि जी हाँ, कि एक तो बहुत जल्दी हो रहा है, जुलाई में एस्टेब्लिश हुआ है, फिफ्टीन अगस्त तक, तो उन्होंने कहा कि मैक्सिमम एटलीस्ट एक्सटेंड कर सकते हैं।
तो british ऑफिसर ने भी यही माना कि शायद बेटर होता।
एंड not only he, Claude Auchinleck जो कि आपके commander in chief of army staff, मतलब पूरे उन्होंने भी कहा कि इट इज़ इम्पॉसिबल कि आप इतने सम, कम समय में एक बॉर्डर बना देंगे और सब कुछ you know normally divide हो जाएगा एज if you know कि आप एक घर की बात है, डिवीजन है, वैसा नहीं है।
hmm. hmm.
तो खुद ब्रिटेन के भी अफसर ऐसे थे जिनको लगा कि ये ठीक नहीं हो रहा है प्रोसीजर, बट वन डजंट नो कि फिर भी ये चीज़ स्टीम रोल की गई है, ऐसे भी कह सकते हो कि ये डिसाइड किया गया जी।
किसी भी तरह से ऐसा लगता है कि बस ख़त्म करके निकलना है।
हाँ।
अंग्रेज कमिटेड थे, उनका डेडलाइन था जून 1948 तक रहना, तो तब तक रह सकते थे, लेकिन एग्जिट करना है, बस निकल जाना है कि मतलब हमारे हमने कर दिया जो हमें करना था।
यस। जी। जी। जी जी।
एक बात आती है कि जुलाई के पहले या दूसरे सप्ताह के उसी बीच में मतलब बॉर्डर कमीशन सिरिल रैडक्लिफ आते हैं, कमीशन का गठन होता है।
हम्म हम्म जी हाँ।
12 अगस्त को रिपोर्ट सबमिट की जाती है जो कि पब्लिक नहीं की जाती।
जी हाँ।
15 अगस्त बीत जाती है, लोग आज़ादी मनाते हैं, सेलिब्रेट करते हैं, अगले दिन उठते हैं ये बगैर जाने कि उनका गांव, उनका शहर जो है हिंदुस्तान में है या पाकिस्तान में है।
जी।
17 अगस्त को बॉर्डर कमीशन का अवार्ड अनाउंस होता है, एक तरह से पैनिक सेटअप कर जाता है।
जी। राइट।
क्या ये प्रोसेस कुछ अलग हो सकता था?
हम्म।
क्या ज़्यादा रिस्पॉन्सिबिलिटी लेनी जा ली जानी चाहिए थी?
हम्म।
और इसका दोष आप किसको देते हैं? एक आपने तो इस पीरियड को बहुत अच्छी तरह से स्टडी किया।
हम्म। हाँ, तो जैसे मैं कह रही थी कि खुद इवान जेनकिंस है, क्लॉड ऑचिनलिक है, उन्होंने ही बताया था कि ये टाइम फ्रेम ठीक नहीं है।
जी।
एंड जैसे आपने राइटली कहा 12 अगस्त को रेडी भी हो गया था।
जी।
तो एक स्पेकुलेशन है और ये मैं historians you know Joy Chatterjee उनको ही साइट कर रही हूँ, उन्होंने कहा कि शायद ऐसा हो सकता है कि माउंटबैटन भी समझ गए कि this is going to create you know ये बहुत ही मुश्किल करने वाली है ये बाउंड्री अवार्ड।
हम्म।
तो उन्होंने उसको पोस्ट डेट करके रिलीज़ करवाया कि थर्टीन अगस्त साइन होता है बाउंड्री कमीशन, थर्टीन अगस्त माउंटबैटन कराची चले जाते हैं, वहाँ पर independence day को पाकिस्तान का मनाने, इसलिए वहाँ पर अभी ये पब्लिश नहीं होगा। और फिर वो यहाँ पर जब सेवनटीन, इसलिए सेवनटीन अगस्त, तो ये डेट जो इम्पोर्टेंट इसलिए दोबारा से ये है दिखाने के लिए कि समवेयर माउंटबैटन ये चाहते थे कि जो मेस है वो भारतीयों पर ही आए, हाँ भारतीय पाकिस्तानी दोनों इन पर ही, नेटिव्स पर ही आए, क्योंकि फिफ्टीन अगस्त तक तो उनकी रिस्पॉन्सिबिलिटी है, british है यहाँ पर, उसके बाद जो होता है वी आर नॉट रिस्पॉन्सिबल.
हम्म। हम्म। हम्म।
तो डेफिनेटली ये प्लान्ड था और, और ये सबको मतलब समझ में आ ही गया था कि it's going to be problematic, but जैसे आपने बताया कि एक uh, वही था, ख़त्म करना है, इंडिपेंडेंस uh, दे दो and you just had to divide and quit जैसे कि कह सकते हैं, तो वही है इसमें।
हम्म। ये क्लियर था कि पंजाब और बंगाल का बंटवारा होना है। बंगाल का बंटवारा एक बार पहले हो चुका था, जिसको लेके बहुत विरोध हुआ था बंगाल की जनता में 1905 में हुआ था।
पंजाब के बारे में भी आवाज़ें लगातार सुनने को मिलती थी कि ये पंजाब इस तरह से, जिस तरह से एक होमोजेनस और एक प्लूरलिस्टिक प्रोविंस के तौर पे है, ये पॉलिटिकली टेनेबल नहीं है, इनका बंटवारा होना क्लियर था। तो ज़रा बताएंगे कि पंजाब और बंगाल के बारे में किस तरह से जाके ये प्रोसेस हुए? मतलब ऑब्वियसली मुस्लिम मेजॉरिटी डिस्ट्रिक्ट्स देखे गए, लेकिन कई ऐसे थे जहाँ पे डिस्ट्रिक्ट्स को भी बांटे गए। गुरदासपुर, लाहौर की बात होती है, कई बार बात होती है तो चिटागोंग की भी बात आती है, सिलहट की बात आती है, इस तरह से। तो कौन कौन से जो सबसे ज़्यादा कंट्रोवर्शियल इश्यूज थे बंटवारे कमीशन के सामने, मतलब बाउंड्री कमीशन के सामने?
तो प्रोसेस जो था वो है कि यू हैव एक सेंट्रल चेयरमैन है और Punjab boundary commission, Bengal boundary commission, दोनों में फोर फोर मेंबर्स है, टू हिंदूज टू मुस्लिम्स।
हाँ, मुस्लिम लीग की तरफ से दो और दो कांग्रेस की तरफ से, इस तरह से।
जी जी। और हाँ, टेक्निकली आपके पास मतलब कोई भी उनको प्रेजेंटेशन दे सकता था कि ये पोर्शन India में होना चाहिए, ये Pakistan, कॉमन मैन को भी अ, अ, ये परमिशन था।
जी। जी।
बट ऑब्वियसली टाइम फ्रेम इतना कम है कि उन्होंने सबके पिटिशन्स नहीं पढ़े। ये सारे पिटिशन्स नेशनल आर्काइव्स में एक्चुअली में है और काफ़ी इंटरेस्टिंग रिकॉर्ड्स है।
आपने उनको देखा होगा मतलब?
अ, थोड़ा बहुत मैंने देखा है बंगाल साइड का, तो ये इंटरेस्टिंग है।
हम्म।
बट तो इनको सबको कंसिडर नहीं किया है, जो जिसको कंसिडर किया गया था लार्जली वो पॉलिटिकल पार्टीज़ के थे। तो अगर मैं बंगाल साइड का आपको बताऊं तो उसमें बंगाल की तरफ से एक मुस्लिम लीग का मैप दिया गया और एक जो है एक तरह से जो जया चटर्जी कहती है ए, हिंदू कोऑर्डिनेशन कमेटी, जिसमें है आपके कांग्रेस का एक प्लान है, अ, हिंदू महासभा का एक प्लान है और दो तीन छोटे छोटे।
तो इसमें कांग्रेस और हिंदू महासभा की कॉमनैलिटी थी या इनमें भी डाइवर्जेंस थी?
हाँ, बहुत डाइवर्जेंस कांग्रेस का, इसलिए उसको ग- बताया गया कांग्रेस स्कीम। दो मैप्स आए हिंदूज की तरफ से, वी से अगर उनको हम कह सकते हैं हिंदूज, तो एक तो कांग्रेस ने प्लान दिया जो कि ज़्यादातर आ- आज का जैसा मैप है एक्चुअली में उसको फॉलो किया, और जो कि non Congress but representing Hindus, जैसे हिंदू महासभा, जातीय बंग सभा, ऐसे छोटे मोटे ऑर्गेनाइजेशंस भी और थे, उनका था कांग्रेस प्लान, जो कि you know greater I mean very fantastic map था, मतलब बहुत सब कुछ ही था उसमें, पूरा ही ईस्ट बंगाल को ऑलमोस्ट ले।
हम्म। हम्म। वही है। हम्म। हम्म। काफ़ी ईस्ट बंगाल का जो हिस्सा था वो अपने India के साइड में रखना चाह रहे थे।
जी हाँ, हाँ, उसको यस, जो कि नेचुरली एक्सेप्ट नहीं हुआ, because if you see population wise तो अ, जो fifty five percentage Muslim population can not be given around thirty percent of land, ऐसा भी था। तो दो मैप्स यहाँ से गए बंगाल के लिए, एक मैप मुस्लिम लीग के लिए गया।
जी।
अल्टीमेटली जो कांग्रेस का था उसमें दिया गया था। पर ये सारे बहुत लीगल टर्म्स में आर्ग्यू किए गए थे कि क्यों कैलकाटा इंडियन साइड में पड़ना चाहिए।
हम्म।
मुस्लिम लीग ने also fought very hard for Calcutta.
हाँ।
उनका भी था कि इट इज़ हमारे लिए इकोनॉमिक you know 55 percent हमारा पॉपुलेशन है, कैलकाटा ओनली इकोनॉमिक सेंटर है, वो हमारे साइड में पड़ना चाहिए। फिर उन्होंने एक और फैक्टर बताया जो कि टर्म्स ऑफ रेफरेंस दोनों कमीशन के लिए ये था कि कंटिगुअस यूनिट्स होने चाहिए, मतलब नॉन स्टॉप मुस्लिम एरिया Pakistan में जाए, नॉन स्टॉप जो हिंदू एरिया है वो आपका India में जाना चाहिए।
हम्म। जी।
तो वो तो मेन था, बट इन केस ये फॉलो नहीं हो सकता है तो other factors quote and quote वो आपको डाला दिया गया था। और वो अदर फैक्टर्स को ही है जो मुस्लिम लीग भी ट्राई कर रहे थे, उससे ज़्यादा से ज़्यादा वेस्ट बंगाल के पोर्शंस या फिर ईस्ट पंजाब का पोर्शन अपने साइड में डालने के लिए, और कांग्रेस भी कर रहा था।
जी जी जी।
लार्जली एक बहुत ही लीगल टर्म्स में पिटिशंस दिए जा रहे थे बाउंड्री कमीशन को, और अल्टीमेटली मगर जो कि देखा जाता है
हम्म। जिनमें से बहुत कम परसेंटेज आकी बाकी कमीशन स्क्रूटिनाइज कर रही थी।
जी बिल्कुल, पर कांग्रेस वाला और मुस्लिम लीग वाले मैप्स को देखा गया और ज़्यादातर जो हम देखते हैं फाइनली कांग्रेस के ही मैप्स थे वो ही ज़्यादा एक्सेप्ट किया गया था।
कांग्रेस का जो व्यू पॉइंट था उसको उन्होंने एक्सेप्ट किया। अब आप जो बोल रहे थे कि बंगाल के कॉन्टेक्स्ट में कि मुस्लिम लीग को ख्वाहिश थी कि कलकत्ता Pakistan का हिस्सा होना चाहिए, उसी तरह से पंजाब में, मुझे नहीं पता कि मतलब मैं इतिहासकार नहीं हूँ, लेकिन पंजाब में चूंकि 1980 के दशक में कई बार पंजाब में जब टर्बुलेंस चल रहा था, मिलिटेंसी का दौर था, तो रिपोर्टर के तौर पे जाते थे, तो वहाँ के लोगों के, गांव में लोगों के दिल में दर्द महसूस की जा सकती कि लाहौर वहाँ चला गया।
हम्म हम्म जी राइट जी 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 यस राइट
तो लाहौर के एस्पिरेशंस क्या हिंदुस्तान के नेताओं की थी कि India में होना चाहिए?
बिल्कुल, लाहौर के के लिए भी जैसे फ़ाइट किया गया था कैलकाटा के लिए, Lahore, Amritsar, I mean all ये बिकॉज़ ये ओनली फ्यू शहर थे और centre of you know economic centres थे, तो इनके लिए बहुत ज़्यादा आर्ग्यूमेंट्स किए जा रहे थे।
जी। बिल्कुल।
सो अल्टीमेटली जो एक चीज़ हम लोग देखते हैं बाउंड्री कमीशन में, अनस्पोकन ये एक अंडरस्टैंडिंग है जो माउंटबैटन ने शायद रैडक्लिफ को बोला है और जो रैडक्लिफ ने माना है कि एक तरह का जहाँ पे एक जगह लॉस होगा, try to make it up for on the other side.
हम्म। okay, तो Calcutta का लॉस हुआ, India को गेन हुआ, तो फिर लाहौर वहाँ जाना चाहिए।
तो ऐसा, हाँ। हाँ, ऐसा कुछ हमें लगता है कि हो सकता है।
और ये लाहौर का दर्द जो है ये तो मतलब no one as you know lesser than I K Gujral, you know कई बार हम लोग एज रिपोर्टर्स गुजराल साहब जो प्रधानमंत्री भी बने, उनके दिल में हमेशा दर्द महसूस होता था कि लाहौर की गलियां, you know कितनी बार रेफरेंस होती थी।
जी हाँ। hmm hmm जी राइट जी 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 हाँ जी हाँ राइट
तो हम एक चीज़ देखते हैं कि पंजाब के कॉन्टेक्स्ट में एक स्पेशल एक कैटेगरी आती है जो बंगाल के कॉन्टेक्स्ट में नहीं देखने को मिलती है।
जी हाँ जी
मेजॉरिटी की बात हो रही है, सिख।
जी यस।
सिख समुदाय पंजाब में, वो तो किसी भी डिस्ट्रिक्ट में शायद मेजॉरिटी सिख नहीं थी जितना कि हम समझते हैं।
जी। जी हाँ। हम्म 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 राइट जी।
तो सिख कम्युनिटी के ऊपर कैसे बीती ये पार्टीशन और उनका क्या सेंस ऑफ गेन और सेंस ऑफ लॉस हुआ?
ओवरऑल partitition हाँ।
हाँ, पार्टीशन को देके मतलब।
तो अ, मतलब अगर बाउंड्री कमीशन का देखें तो उनका भी एक रिप्रेजेंटेशन गया था पंजाब बाउंड्री कमीशन पे, जहाँ उन्होंने भी काफ़ी, जैसे हम कहते हैं अ, बलदेव सिंह है, तारा सिंह है, ऑल ऑफ these people.
जी। तो उनकी तरफ से किसने दिया था? ओके। जो उनके जो कम्युनिटी के जो रिप्रेजेंटेटिव्स माने जाते थे।
जी हाँ, जी हाँ, जी हाँ। तो उ, उ, उनको उन्होंने भी काफ़ी एक्सटेंडेड you know सोचा था कि सेपरेट कर, मतलब काफ़ी सारा एरिया आ सकता है, बट एक रियलिस्टिक भी उनमें अंडरस्टैंडिंग थी कि ये सब कुछ तो नहीं आ सकता है।
हम्म।
तो डेफिनेटली बाउंड्री कमीशन की तरफ से देखें तो अगेन कांग्रेस का ही जो था वो, वो ही मैक्सिमम फॉलो किया गया था। रिगार्डिंग पोस्ट partitition जो सेंस ऑफ ट्रॉमा और जो सेंस ऑफ लॉस का आप कह रहे हैं, वो तो I think it is common and तीनों तीनों ही कम्युनिटीज़ में है, एंड नॉस्टैल्जिया, मेमोरी, ये तो कॉमन ही है।
हम्म। वो तो कॉमन सब में ही था। जब partitition का प्रोसेस जो था उसके बारे में जब पाकिस्तान में जो प्रोफेशनल एक्वेंटेंसेस हैं उनसे या फिर उनके अखबारों में, मैगजीन्स में जो पढ़ने को मिलते हैं, तो एक सेंस निकल के आती है कि उन लोगों को लगता है कि लाहौर और गुरदासपुर के मामले में हिंदुस्तान को अनड्यूली फेवर किया गया था।
हम्म हम्म
गुरदासपुर के बारे में स्पेशली कि उसमें गुरदासपुर की डिवीजन इस तरह से किया गया कि हिंदुस्तान को फैसिलिटेट किया गया कश्मीर को एक्सेस करने के लिए। ये वो आरोप लगाया जाता है कि माउंटबेटन भी इसमें India का इवेंचुअल एक्सेशन ऑफ कश्मीर के लिए एक तरह से रास्ता को पेव कर रहे थे, you know, बना रहे थे उसको। तो आपने तो इन चीज़ों को काफ़ी स्टडी किया, तो आपकी क्या राय है इसके बारे में?
नहीं, ये कॉमन कंसेंसस historian से भी आता है एंड गुरदासपुर बन जाता है एक फोकल पॉइंट ऑफ डिस्कशन की हो सकता है।
जी।
इसीलिए कई बार कहते हैं कि माउंटबेटन जो अ, मतलब रैडक्लिफ जो प्लान है, मोस्टली वो कांग्रेस प्लान से मैच हो रहा था, not only in terms of जो मैप बनाया गया है बट इवन फैक्टर्स।
हम्म।
तो जैसे कि अगर कांग्रेस ने बताया है कि you know contiguous factor, these terms exactly Congress के ही तरफ से आ रहा है, कंटीगुअस फैक्टर्स होना चाहिए, यूनिट ऑफ मेजरमेंट थाना, पुलिस थाना होना चाहिए, जबकि मुस्लिम लीग मतलब jinnah की तरफ से ये था कि पूरे you know sub division को लीजिए, शायद एडमिनिस्ट्रेटिव पॉइंट ऑफ व्यू से वो ज़्यादा बेहतर होता, बट कांग्रेस की तरफ से यही आया कि पुलिस थाना को यूनिट बनाइए।
हम्म। हम्म।
तो अगर आप देखें कि process of map making also काफ़ी चीज़ें हैं जो नेहरू के ही पॉइंट ऑफ व्यू और कांग्रेस के पॉइंट ऑफ व्यू लिए गए थे। तो historian तो ये डिस्कस नहीं करते कि हाँ।
तो एक आजकल मॉडर्न हमारे हिंदुस्तान में आजकल जो मॉडर्न एक पॉलिटिकल डिस्कोर्स चला जा रहा है कि उस समय हिंदुस्तान के जो राजनेता थे, खासतौर से जवाहरलाल नेहरू पे आरोप लगाया जाता कि उन्होंने इंडियन इंटरेस्ट को पूरी तरह से उसका सौदा कर दिया था।
जी। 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 जी।
तो ये कम्प्लीटली नेहरू के खिलाफ गलत चार्ज है कि नेहरू ने अपने जितने इन्फ्लुएंसेस थे, जितना हो सकता था, तो उन्होंने India के फेवर में बाउंड्री कमीशन को के अवार्ड को कम से कम India के फेवर में यू नो लाने में काफ़ी उन्होंने रोल प्ले किया और सक्सेसफुली रोल प्ले किया।
जी हाँ। जी हाँ। यस यस।
जब भी हम बात करते हैं पार्टीशन इस पूरे एक चीज़ मतलब मैं मुझे पता है कि ये इतिहास नहीं है, लेकिन इतिहास और लिटरेचर में कई बार बहुत ओवरलैप्स हमको मिलते हैं, खास तौर से पार्टीशन लिटरेचर के बारे में बहुत ही एक वाइब्रेंट सब जॉनर रहा है हिंदुस्तान के लिटरेचर में।
हम्म हम्म। हम्म हम्म। बिल्कुल partitition पर। जी हाँ जी हाँ।
तो एक कहानी, एक कैरेक्टर बार बार उभर के आता है, टोबा टेक सिंह, सादत हसन मंटो की कहानी, जिसके बारे में मतलब वो है।
राइट यस। जी हाँ जी हाँ जी हाँ।
तो वाकई ये एक वो जो टोबा टेक सिंह का जो ट्रॉमा था, क्या वो एक तरह से एपिटोमाइज करता था लाखों हिंदुस्तानियों के और पाकिस्तानियों के भी ट्रॉमा को?
हम्म। जी हाँ। जी। जी हाँ। तो जब आपने लिटरेचर बताया, इवन इस प्रोसेस ऑफ बाउंड्री कमीशन का भी एक बहुत अच्छा पोएम शायद आपने भी पढ़ा होगा, डब्ल्यू एच ऑडेन पार्टीशन, जो कि पूरा बताता है इन अ पोएट पोएम है, but Radcliffe and the whole process of making the boundary, ये पोएम में ही आप uh, मतलब history वर्क ना पढ़ के भी उसको पढ़ के आपको समझ आ जाएगा कि क्या है।
हम्म। ओके।
लाइकवाइज तोबा टेक सिंह लिटरेचर है, but literature is inspired from historical context also. और ये चीज़ एक्चुअली में आप बंगाल के साइड पे देख सकते हो, बिकॉज़ जब हम बंगाल बाउंड्री कमीशन, मतलब पंजाब में तो इतना शायद इम्पोर्टेंट नहीं था, बट बंगाल का अगर आप ज्योग्राफी देखें, रिवर्स बहुत इंपॉर्टेंट है, पूरा डेल्टाइक रीजन है एंड रिवर्स कभी परमानेंट नहीं है, दे कीप शिफ्टिंग।
हम्म। हम्म। हाँ, शिफ्टिंग शिफ्ट करते रहते हैं।
तो बंगाल में स्पेशल था चार, चार जिससे बोलते हैं, जो है कि पहले रिवर यहाँ से जा रही थी तो ये पोर्शन इधर India में आ गया, बट उसने चेंज कर लिया, अब वो आ, मतलब ये डायग्राम आप देख सकते हो अगर आ, चार आ, आप कभी सचे
जी। हम्म। तो ये समस्या तो पंजाब में भी रही होगी, क्योंकि पंजाब में भी, पंजाब का तो नाम ही पंजाब से मतलब पांच नदियों से निकल के आता है, जिसमें से हाँ ये ये ज़्यादा बंगाल में था, क्योंकि ये शायद
जी हाँ, समहाउ ये डेल्टाइक रीजन के लिए ज़्यादा था, स्पेशली चार और एनक्लेव्स, दो चीज़ें बहुत, एंड दैट्स वहाँ पे आपका टोबा टेक सिंह फिट हो जाता है, क्योंकि कभी आपको लगा कि मैं आज India में हूँ, but when it changed द रिवर चेंज तो देर आर एक्चुअली पीपल जिसे हम स्टेटलेस कहते हैं, तो पीपल स्टेटलेस हो जा रहे हैं या फिर एनक्लेव विद इन एनक्लेव।
ओके। हम्म। हम्म।
अभी रिसेंटली 2015 में लैंड बाउंड्री एग्रीमेंट हुआ है, बट वो लोग काफ़ी डाउटफुल थे कि हम बहुत सालों तक कि हम India के हैं और हम सराउंडेड बाय बांग्लादेश है और एनक्लेव विद इन एनक्लेव का भी प्रॉब्लम होता था।
जी। फाइनली जाके कुछ एग्रीमेंट हुआ, लेकिन हम तो सारे हाँ।
एंड ये सब जोग्राफिकल, मतलब सिंपल जो आर्ग्यूमेंट ये है कि एक एरियल सर्वे भी अगर ले लेते Radcliffe and the members, they would have understood कि यहाँ पे सिर्फ लाइन बनाने से नहीं होगा, geography is also important.
हम्म। हम्म। Right.
So ये था।
एक आखिरी सवाल आपसे, जो हमारा वक्त ख़त्म होता जा रहा है, आपकी किताब का बहुत ही मार्मिक टाइटल है, बाउंड्रीज एंड बिलोंगिंग्स।
हम्म। जी हाँ। जी जी।
तो सिर्फ लकीर खींच देना काफ़ी नहीं था, बिलोंगिंग्स भी थी।
जी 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 जी।
बिलोंगिंग्स में ज़मीन भी थी लोगों की, ज़मीन तो लेके नहीं जा सकते थे तो बाकी चीज़ें लेके जा रहे थे।
राइट। जी हाँ।
बहुत लोगों का मानना है कि ये जो 17 अगस्त के बाद से जो एक पागलपन आया कि निकलो और भागो और पहुंचो वहां जल्दी, अगर इस प्रोसेस को थोड़ा सा you know lengthen किया जा सकता था, वक्त दिया जा सकता, छः महीने, नौ महीने, एक साल, कि इतना पीरियड आप कर सकते हैं, तो क्या ट्रॉमा थोड़ा कम होता?
जी। जी। हम्म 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 हम्म। एक्चुअली इसमें एक तो बात है कि मतलब परमानेंटली लोग छोड़ रहे हैं अपना भीटे, बंगाल में इसको बोलेंगे अपना जो लैंड है, तो वो लॉस तो हमेशा रहेगा, बट डेफिनेटली जो वायलेंस है वो वो शायद कम भी हो सकता है।
जी। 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 जो वायलेंस है क्या वो कम हो सकता था?
बट अगेन मतलब ये एक ओपिनियन भी है कि शायद इसलिए बंगाल में वायलेंस का लेवल कम है और पंजाब में you know genocidal proportion पे था, क्योंकि सब कुछ सब लोग तभी छोड़ के चले जा रहे हैं।
हम्म। हम्म।
पर बंगाल में माइग्रेशन पैटर्न मतलब फेज़ वाइज हुआ है।
हम्म।
एक हाई पॉइंट था 1946 का, फिर 1950 में, 1952, लोग आते ही जा रहे हैं, जो कि अभी भी कंटिन्यू।
खासतौर से बंगाल में तो, बंगाल में तो अभी भी मतलब लोगों का मानना है और आरोप है कि अभी भी आज के बांग्लादेश में से लोग आते जा रहे हैं।
जी हाँ, जी, अब यस, जी, यस, जी हाँ, तो हो सकता है, बट अगेन एज historian में भी आए, मैं उस पर ज़्यादा, हम लोग तो वही बता सकते जो हुआ है। तो डेफिनेटली वायलेंस का लेवल अलग है और हो सकता है ये इसलिए क्योंकि फेज़ वाइज माइग्रेशन है बंगाल में और वहाँ पर you know एक ही बार में 47 में ही निकल आए।
हिंदुस्तान में एक चीज़ के बारे में बहुत कम पब्लिक अवेयरनेस है, ये आखिरी सवाल आपसे पूछूंगा कि पाकिस्तान बंटवारा के बाद जब अनाउंस हो गया तो उसके बाद बहुत लोग, मुसलमान लोग पाकिस्तान चले तो गए, खासतौर से पंजाब के साइड में, लेकिन उसके बाद वहाँ जाके उनको लगा कि इस देश में हम नहीं रह सकते, तो वो वापस आए।
जी। हम्म, हम्म। जी। जी हाँ।
इसके बारे में हिंदुस्तान में जानकारी भी बहुत कम है और इसके बारे में ज़्यादा कुछ पढ़ने को भी नहीं मिलता है।
जी जी हाँ।
तो आपने जो कुछ शोध किया उसमें आप दोनों साइड में मतलब बंगाल और इसमें तो आपने क्या देखा कि लोग चले गए तो फिर वापस आए तो क्यों आए मतलब समझ में नहीं आता।
जी हाँ जी हाँ। वापस आए, बहुत लोग आना चाहते थे बट डिफ़िकल्ट हो जाता है उसके बाद।
जी।
जैसे अगर मैं आपको उदाहरण दूँ तो गवर्नमेंट एम्प्लॉयज़ को ऑप्शन दिया गया था एंड uh, कि आप सिक्स मंथ्स यू नो आप लिखे India फाइनल या India provisional, Pakistan final, Pakistan provisional.
जी। जी।
अगर प्रोविजनल लिखा है आप छः महीने में वापस आ सकते हो। बट कुछ एरिया डिपार्टमेंट्स थे जिसमें आपने अगर लिख दिया है प्रोविजनल पर आप वापस नहीं आ सकते हैं।
हम्म,
मतलब एक तरह से थोड़ा सा अंडरस्टैंडिंग हो गया था जैसे आर्मी में, हाँ, तो coming back was not going to be easy for a specific community.
hmm, जी।
तो ये तो है मतलब गवर्नमेंट में। लोगों आम नॉन गवर्नमेंट में भी आप देखेंगे कि लोग जाते थे एक फैमिली मेम्बर को यहाँ छोड़ के वहाँ पे कैसे सिचुएशन है, हालात देखकर फिर वापस आए।
जी।
पर कई बार आना वापस इजी नहीं होता था और इस पर काफ़ी लिखा भी गया है एंड एस्पिरेशंस जो टूटे हैं उस पर भी लिखा गया है।
जी। जी।
जैसे पापिया घोष का वर्क है, मुहाजिर पर लिखा है, वज़ीरा ज़मींदार का काम है जो दिल्ली पे वापस आने वाले मुसलमानों के बारे में है।
जी जी जी। हम्म, जी।
तो कुछ रिसर्च है बट कमिंग बैक इतना इजी नहीं था।
कमिंग बैक इतना इजी नहीं था, प्रोविजनल कुछ नहीं रहा, सब फाइनल हो गया।
जी हाँ। जी हाँ।
पल्लवी जी, हमारे कार्यक्रम में आने के लिए और इस बहुत ही एक ट्रैजिक दौर के बारे में बात करके अपने हम बहुत शुक्रगुजार हैं आपके।
जी।
तो ये थी हिंदुस्तान अनडिवाइडेड british India का किस तरह से बंटवारा हुआ। वाकई एक कसाई की चाकू चल गई, या जो बुचर्स नाइफ बोलते हैं, सर्जन के माइनर छोटे मोटे इंस्ट्रूमेंट्स की ज़रूरत थी, लेकिन ऐसा नहीं हुआ था। अगर ये होता तो शायद दर्द और ट्रॉमा थोड़ा कम होता। धन्यवाद।